गुड मॉर्निंग मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का मेरी अपनी चैनल grahany garden blogs पर। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं अपनी चैनल पर अपनी डेली रूटीन के कुछ ब्लॉग्स साथ में अपनी देसी वाली रेसिपीज आप लोगों से शेयर करते रहती हूँ। आज का वीडियो भी बहुत मज़ेदार होने वाला है, बीच में स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरा वीडियो समझ में आ सके। तो आज की जो हमारी मज़ेदार रेसिपी होने वाली है या कहिए हमारा जो ब्लॉग वीडियो होने वाला है वो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है। अगर ये मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो आप मेरे चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, साथ में एक लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का हम लोग मज़ेदार वीडियो शुरू करते हैं।
मेरी प्यारी सभी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप लोगों को ताज़े हरे भटे की सब्जी एकदम नए तरीके से बनाकर बताने वाली हूँ, बहुत ही आसान तरीके से। और मैं इस वीडियो में इतना सरल और आसान तरीके से शेयर करने वाली हूँ कि हर एक चीज़ आपको बारीकी से बताने वाली हूँ, जिसे देखने के बाद अगर आप पहली बार भी इस तरह की हरे भटे की सब्जी बनाने जा रहे हैं तो एक बार में ही परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। बस वीडियो को एक बार आप पूरा देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, बिल्कुल देसी तरीके से मैं समझाने वाली हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो कुछ न कुछ छूट जाएगा और फिर आपकी रेसिपी मज़ेदार नहीं बनेगी। तो चलिए आज की भटे की मज़ेदार रेसिपी हम लोग देखते हैं कि कैसे बनती है, जो कि पाँच मिनट पर पाँच मिनट में हमारी सब्जी भटे की बनकर तैयार हो जाएगी। दोस्तों इस तरह की रेसिपी बनाने के लिए कढ़ाई में हमें एक चम्मच तेल डाल देना है और गर्म होने देना है। भटों को हमें धुल कर ऐसे लंबे लंबे आकार में काट कर पहले ही रेडी कर लेना है और पानी इसका सूखने देना है और उसके बाद हमें कढ़ाई में डाल देना है और क्रंची होते तक दो से तीन मिनट तक हमें इस तरीके से भून कर भून लेना है और ये सॉफ्ट भी हो जाएंगे, मतलब पक कर हमारे भटे रेडी हो जाएंगे। तब ही हमारी जो सब्जी हम लोग बनाने जा रहे हैं वो पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी। तो देखिए हमारे जो भटे हैं हरे वाले, इसका कलर चेंज हो गया है, मतलब हरापन बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है और ये एकदम सॉफ्ट हो गया है। और उसके बाद हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। इसी में हमें एक कटोरी ताज़े वाले हरे मटर डाल देना है और इसे भी हमें थोड़ा सा जो मटर हमारे तड़कने लग जाते हैं अभी ताज़े मटर बहुत ज़्यादा हमें मिल रहा है तो हर सब्ज़ी में हम लोग आराम से इसे ऐड कर सकते हैं। तो बस इस तरीके से जैसे ही हमारे ताज़े वाले मटर का कलर चेंज हो जाएगा, तब हमें इसे भी उसी प्लेट में निकाल लेना है जिस प्लेट में हमने भट्टे निकाल कर रखे हैं। मटर और भट्टे की आज हम लोग बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाने वाले हैं, जो कि आपने इसके पहले कभी ऐसे नहीं बनाई होंगी। तो हमारे मटर और हमने भट्टे निकाल कर रख दिए हैं। उसी कढ़ाई में हमने एक चम्मच जीरा डाल दिया है, इसे तड़कने दिया है और एक बड़ा सा प्याज काट लिया है, साथ में तीन से चार हमारी हरी मिर्ची है। इसे भी हमें थोड़ा सा कलर चेंज होते तक मतलब प्याज जिस तरीके से हम लोग सब्ज़ी बनाने के लिए भूनते हैं, उसी तरीके से हमें प्याज को और मिर्ची को भून लेना है और इसी में हमें एक चम्मच अदरक लहसुन का डाल देना है पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद में दो से तीन मिनट तक हमें इसे भी अच्छे से भून लेना है। जब हमारा प्याज, हरी मिर्ची, अदरक लहसुन का पेस्ट भून कर रेडी हो जाएगा, उसके बाद हमें एक बड़ा सा टमाटर काट लेना है और टमाटर काट के हमें इसमें डाल देना है। इसे भी हमें अच्छे से दो से तीन मिनट तक भून लेना है। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी नई नई रेसिपी और ब्लॉग्स मेरे चैनल पर मैं हमेशा डेली डालते ही रहती हूँ। तो देखिए, हमारा टमाटर भी अच्छे से पककर रेडी हो गया है और उसके बाद जो हमने यहाँ पर क्रंची करके रखे थे भटे और मटर, दोनों को हमें इसमें अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हमें अगर ज़्यादा ही हमें एकदम से चटपटी सी अगर बनाना है सब्ज़ी तो उसके लिए हमें इसमें लाल मिर्ची ऐड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इसमें डालते हैं नमक अपने स्वाद के अनुसार और फिर हमें एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देना है और फिर हल्दी पाउडर डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों, मैं बिल्कुल भी गलत आप लोगों से नहीं कह रही हूँ कि ये हमारी भटे की सब्ज़ी चटपटी तो बनेगी ही, साथ में पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी। बस दो मिनट हमें इसे ढक देना है अच्छे से मिक्स करके और दो मिनट के बाद में हमें और थोड़ा चम्मच चला देना है और फिर इसमें हमें डाल देना है धनिया पत्ती। दोस्तों, धनिया पत्ती डालने से हमारी सब्ज़ी का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो देखिए, हमने इसमें धनिया पत्ती डाल दी है और ये देखिए हमारी मज़ेदार एकदम चटपटी सी हरे वाले भटे की और मटर की सब्ज़ी बनकर यहाँ हो गई है तैयार। तो दोस्तों, आज की मेरी चटपटी सी हरे भटे की सब्ज़ी की रेसिपी आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और झटपट बनकर तैयार होने वाली हमारी भटे की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही न्यू रेसिपी के साथ में। Thank you.